हाँ तो फ्रेंड्स देखिए, ये जो हम अभी एक कॉपी लाए हैं आपके लिए, ये History 2nd semester general का है, ठीक ना, जनरल इलेक्टिव के लिए, general elective 2nd semester, ठीक, second semester. अब देखिए टाइम कितना लगेगा, यहाँ पे आपको टाइम 3 घंटे मिलेंगे, फुल मार्क्स यानी कि आपके कुल पूर्णांक 80 रहेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपके 10 क्वेश्चन होंगे, 10 में से 5 के उत्तर देने होंगे, ठीक। देखिए यहाँ पे लिखा है आंसर यानी 5 क्वेश्चन इन विच, यानी कि किन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर दें, जिसमें से एक आपको बनाना ही है। पहला क्वेश्चन जो है आपको बनाना ही बनाना है, ठीक, पहला को आप छोड़ नहीं सकते हैं। तो पहला बनाइए, उसके बाद 9 बचेंगे, जो 9 में से आपको 4 किसी में भी बना सकते हैं। तो देखिए इसे भाग ए और भाग बी में बांटा गया है। तो इसमें क्या है कि 10 ऑब्जेक्टिव हैं। इसमें पहला है हमारा हर्षचरित्र के लेखक कौन है, तो हर्षचरित्र एक पुस्तक है और इसके लेखक हैं वाणभट्ट, जिसमें जो है हर्षवर्धन की बारे में पूरा का पूरा राज व्यवस्था बताया गया है, ठीक। अब देखिए हमारा बी नंबर क्वेश्चन क्या है, सभी क्वेश्चन 1 नंबर के हैं, ऑब्जेक्टिव सारे, कि श्रीगुप्त ने गुप्त साम्राज्य की स्थापना कब की, तो ये 220 मैंने गेस किया है, गूगल में सर्च मारा पूरा, लेकिन मुझे उतना संतुष्ट उत्तर नहीं मिला, सेटिस्फाइड करने वाला। तो आप इसे एक बार आप अच्छे से खुद से देख लें, ठीक। जितने भी मुझे डाउट होंगे ना, यही क्वेश्चन मुझे डाउट किया है। अब देखिए सी नंबर क्वेश्चन क्या है, किस गुप्त शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, जिस प्रकार यूरोप में नेपोलियन ने जो जीते थे ना राज्य, उसी प्रकार यहाँ पे समुद्रगुप्त ने जीता था, जो कि गुप्त वंश का सबसे महान शासक था, तो और इसी को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। हालाँकि समुद्रगुप्त नेपोलियन से पहले जन्म लिए थे, ठीक ना, लेकिन इसे नेपोलियन कहा जाता है। अब देखिए डी नंबर क्या बोल रहा है, डी नंबर फाहियान भारत कब आया, तो भारत कब आया था 400 एडी में। इसे 399 ईस्वी में भी कहीं कहीं दिया जाता है, कहीं पे 400। तो यहाँ पे जो सबसे सामने वाला है तो इसे 400 लिखा जाता है, ठीक, 400 ईस्वी, ईस्वी पूर्व नहीं दीजिएगा, देखिए यहाँ पे ईस्वी पूर्व भी है, लेकिन 400 ईस्वी दीजिएगा, ठीक ना। यह चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आया था, ठीक। अब देखिए हमारा आता है नेक्स्ट कि ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया, तो ह्वेनसांग जो है कि चीनी यात्री था और यह नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने आया था। किसके शासनकाल में, हर्षवर्धन के शासनकाल में, ठीक। और ह्वेनसांग को ही यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। तो सारे कुछ याद रखते जाएँगे जितने भी रिलेटेड हैं। अब देखिए हमारा एफ नंबर क्वेश्चन क्या आता है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था। तो विक्रमशिला एक विश्वविद्यालय था, अभी तो यह ध्वस्त हो गया पूरी तरह से नष्ट। इसकी स्थापना की थी धर्मपाल ने, ठीक ना, ये पाल वंश के एक महान सम्राट थे। अब देखिए हमारा नेक्स्ट आता है जी नंबर क्वेश्चन, किस गुप्त शासक को विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है। तो विक्रमादित्य एक उपाधि है, जिस प्रकार नोबेल प्राइज, अ, और भारत रत्न उपाधि है ना, उसी प्रकार विक्रमादित्य एक उपाधि होता था जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय को प्राप्त था, चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक ना। यह समुद्रगुप्त का पुत्र था, सॉरी समुद्रगुप्त का, हाँ समुद्रगुप्त का पुत्र था, उसका बेटा था समुद्रगुप्त का, चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक, गुप्त वंश का पांचवा सम्राट था।
अब देखिए हमारा एच नंबर क्वेश्चन क्या आता है, महमूद गजनवी ने अंतिम बार भारत पर आक्रमण कब किया? आपको मालूम होना चाहिए कि महमूद गजनवी जो था यह भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था और सबसे अंतिम बार आक्रमण किया एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में और एक हज़ार तीस में इसकी मृत्यु हो गई थी, ठीक। और हमारा आई नंबर क्वेश्चन क्या है, चोलों की राजधानी क्या है? तो चोलों की जो चोल वंश थे उनकी राजधानी है तंजोर। कहाँ थी? तंजोर, ठीक ना। उसके बाद जे नंबर क्वेश्चन जो आता है, हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? तो हर्षवर्धन की राजधानी थी कन्नौज, ठीक। कन्नौज, ये सारे मैंने गूगल से देख के अच्छा से बताए हैं आप सभी को, और जितने भी नॉलेज मुझे था लेकिन फिर भी एक बार गूगल से अच्छा से सर्च कर लिया है, तो आप इसमें पूरी तरह सेफ्टी रहेंगे। देखिए हमारा बी नंबर क्वेश्चन वन का बी, ये पाँच नंबर के क्वेश्चन है, ठीक ना, फाइव मार्क्स के टू क्वेश्चन बनाने हैं आपको। यहाँ पे चार क्वेश्चन है ए बी सी डी करके, चार में से केवल आपको दो बनाने हैं, किसी दो पे लिखना है। क्या बोला है कि किसी दो पे संक्षिप्त टिप्पणी लिखे हैं, ठीक ना, किसी दो पे लिखना है केवल आपको, शॉर्ट नोट लिखना है, नोट। तो गुप्त चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में आप लिख सकते हैं, चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में जो गुप्त वंश का सम्राट था। उसके बाद आप गुप्त काल की कला एवं वास्तुकला के बारे में बता सकते हैं, बी नंबर तो उसे बताया है। राजेंद्र चोल प्रथम के बारे में आप छोटी सी एक शॉर्ट नोट बता दीजिएगा। चाहे मोहम्मद जो भारत पर आक्रमण किया था मोहम्मद गरी, उसके बारे में आपको पढ़वाना है, ठीक ना। जैसे तराइन का युद्ध हो गया, तराइन का प्रथम युद्ध, दूसरा युद्ध, उन सभी के बारे में बता दीजिएगा। ये हो गए केवल दो क्वेश्चन बनाने हैं। अब उसके बाद आता है गुप्त काल। यहाँ पे आपको जो दो से पूरा का पूरा दस नंबर तक के क्वेश्चन है, इसमें से केवल आपको चार बनाने हैं। कितने बनाने हैं? चार। हिस्ट्री में पंद्रह मार्क्स के ही क्वेश्चन आएंगे, ठीक ना, पंद्रह पंद्रह करके ही आएंगे और दो उस प्रकार का रहेगा। तो देखिए गुप्त काल को हम स्वर्ण काल के रूप में क्यों कहते हैं, आपको मालूम होना चाहिए कि भारत में गुप्त काल को स्वर्ण काल कहा जाता है, ठीक ना। भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल किसे कहा जाता है? गुप्त काल को। तो क्यों कहा जाता है ना, उसी के बारे में आपको उत्तर बताना है। अब देखिए चोल राजवंश के प्रशासनिक प्रणाली का वर्णन करें। जो चोल राजवंश था उनकी प्रशासनिक प्रणाली किस प्रकार थी, वे शासन किस प्रकार चलाया करते थे, उसके बारे में आपको बताना है, ठीक। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पल्लवों की सांस्कृतिक उपलब्धियों का वर्णन करें। पल्लव जो वंश थे उनमें सांस्कृतिक क्या-क्या उपलब्धियां प्राप्त की उनके बारे में बताना है। तो किसी चार को बताना है, जो दो से दस नंबर का है, किसी चार को ही लिखना है आपको, ठीक ना। क्योंकि साठ बनाएंगे, चार बनाएंगे क्वेश्चन पंद्रह पंद्रह अंक का है, तो चार क्वेश्चन अगर आप बना लेते हैं तो पंद्रह चौके साठ हो जाएगा, और उधर ए में बीस मार्क्स का था तो अस्सी हो जाएगा बस, ठीक ना, समझ गए। सिंध पर आक्रमण, सिंध पर अरब के आक्रमण के कारणों को बताएं। जो सिंध प्रांत था, अभी तो पाकिस्तान का हिस्सा बन गया है, पहले भारत का हिस्सा था, इस पर अरब आक्रमण किए, इसका क्यों कारण था, क्या कारण था कि ये अरब आक्रमण कर पाए? अरब यानी कि विदेशी लोग जो मोहम्मद गोरी और मोहम्मद गजनवी क्यों आक्रमण किए इस पर, ठीक ना, इसी पे आपको नोट लिख देना है। चोरी करने के भरोसे मत रहिएगा, मैं साफ साफ बता दे रहा हूँ, ठीक ना, क्योंकि चोरी करने के भरोसे रहिएगा तो आप उतना अच्छा मार्क्स नहीं ला पाएंगे और लाइफ में कुछ भी कर, करने लायक तो नहीं रहेंगे, ठीक ना। कभी कभार हो गया वो बचपन की बात वो अलग थी, लेकिन अब आप सेमेस्टर में हैं, बीए में ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो कुछ तो आप में गुण होने चाहिए ना। अब देखिए छः नंबर क्वेश्चन क्या आता है, मोहम्मद गजनी के आक्रमण के प्रभावों की चर्चा करें। मोहम्मद गजनवी जो थे उनके आक्रमण किया, ठीक ना, मोहम्मद गजनवी के आक्रमण, तो उसमें भारत पे क्या क्या हानियाँ हुई, तो वो लिख दीजिएगा भारत में क्या क्या क्षति हुई, मूर्तियों की क्षति हुई, बौद्ध धर्म का क्षति हुआ, धन लूट कर ले गए। मोहम्मद गोरी के आक्रमण के प्रभाव लिखे, मोहम्मद गजनवी का बताया, ठीक ना, उसके बाद मोहम्मद गोरी ने लूटा, तो इन सभी को बताना कि राजाओं की मूल लज्जा कर दी उन्होंने, ठीक ना। देखिए पाल, प्रतिहार एवं राष्ट्रकूटों के त्रिपक्षीय संघर्ष पर प्रकाश डालें। इन जो पाल वंश था, प्रतिहार वंश था और राष्ट्रकूट वंश था, इनमें जो संघर्ष होता था आपस में, इनके बारे में बताना है। नाइन नंबर क्वेश्चन, हर्षवर्धन के शासनकाल में प्रशासन की संरचना का वर्णन करें। हर्षवर्धन एक राजा थे, ठीक ना, वर्धन साम्राज्य के, वर्धन वंश के, उनके बारे में उपलब्धियों को बताइए कि इनके बारे में शिक्षा कैसे थी, सामाजिक नीति कैसी थी, आर्थिक नीति कैसी थी, राजनीतिक प्रणाली कैसी थी, ठीक ना, कला कैसा था, सभी के बारे में बताना है। उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसे विक्रमादित्य के भी नाम से जाना जाता था, ये विक्रमादित्य उपाधि थी उनकी, की उपलब्धियों का वर्णन करें कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपने साम्राज्य पर कौन कौन से अच्छे कार्य किए थे, इन सभी के बारे में बताना है। तो दस नंबर के क्वेश्चन है, इसमें से बनाना कितना है, ठीक है ना, मैंने बता दिया कि आपको केवल पाँच ही उत्तर देने हैं, जिसमें से एक बना लीजिएगा, प्रश्न एक बनाने के बाद केवल चार उत्तर देने हैं, तो पाँच हो जाएगा आपका। कुल दस में पाँच बनाना है, जिसमें से केवल एक बनाइएगा, क्वेश्चन एक बनाना ही बनाना है। उसके बाद दस से लेकर सॉरी दो से लेकर के दस तक किसी चार प्रश्न को बनाना है। जैसे वहाँ पे प्रश्न एक बनाना है आपको, बनाना ही है, उसके बाद चार क्वेश्चन, दो नंबर बनाया है इसने, पाँच नंबर को भी बनाया है, दो हो गए, उसके बाद नौ और दस, चार क्वेश्चन बनाए, बस इसी प्रकार आपको बनाना है। और आप कोशिश कीजिए कि अट्ठारह से मिनिमम सोलह पेज लिखिएगा, ठीक ना, मिनिमम सोलह पेज राइटिंग बना के एकदम लिखिए। उसके बाद अगर आप मैक्सिमम पेज लिखना चाहें तो उससे जितना ज़्यादा चाहें तो लिख सकते हैं, ठीक ना। पूरा का पूरा बत्तीस पेज होता है, थर्टी सिक्स पेज। अगर आप छत्तीस पेज लिख लेते हैं फुल राइटिंग के साथ तो आपके अस्सी मार्क्स कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक ना। तो फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए, अच्छा से ध्यान से पढ़िए, अपने भविष्य का उज्जवल कीजिए। फिर मिलेंगे दोस्त, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा क्योंकि जान है तो जहान है। धन्यवाद। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक ना।